आज का जो आपका टॉपिक है वो है जो आपने आईपी एड्रेसिंग पढ़ी है अभी तक, उसके टिप्स या ट्रिक्स क्या होंगे। जल्दी से कोई भी क्वेश्चन दे रखा हो उसका आंसर निकालने के लिए। किसी भी क्वेश्चंस को लेकर बहुत सारे सवाल पैदा हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक नंबर लिखा हमने two one two one eighty nine one sixty nine one seventy nine oblique thirty. अब इंटरव्यू में अगर ये क्वेश्चन दिया गया तो इसके रेस्पेक्ट में वो पूछ सकता है कि जो गिवन आईपी है, जो गिवन आईपी है वो क्या है। फॉर एग्जांपल, क्या ये आईपी UNICAST आईपी है, क्या ये आईपी ब्रॉडकास्ट आईपी है या आईडी है, हुँ? क्या ये आईपी नेटवर्क आईडी है। इसके अलावा पूछ सकता है कि इसके अंदर ब्लॉक साइज कितना है। ये पूछ सकता है कि यहाँ पर इसको देखने के बाद आपको कैसे फाइंड आउट करेंगे कितने टोटल वैलिड आईपी एग्जिस्ट करते हैं, इस मास्किंग के अनुसार कितने टोटल वैलिड आईपी एग्जिस्ट करते हैं। ये पूछा जा सकता है कि इसकी जो एनआईडी है उसकी नेक्स्ट नेटवर्क आईडी क्या होगी। ये पूछा जा सकता है कि इसका मास्क क्या होगा in terms of decimal and dot की फॉर्म में, यानी टू फिफ्टी फाइव की डॉट टू फिफ्टी फाइव की फॉर्म में। तो ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं। ये पूछा जा सकता है कि फर्स्ट वैलिड आईपी क्या होगा, ये पूछा जा सकता है कि लास्ट वैलिड आईपी क्या होगा। तो हमें हर एक तरह का आंसर देने के लिए तैयार रहना चाहिए। अब इतने सारे क्वेश्चंस अगर पुटअप किए जाएं तो टाइम आपको लगेगा निकालने के लिए, बट कुछ शॉर्ट ट्रिक्स हैं जिसकी हेल्प से हम इन सब के आंसर दो मिनट से पहले पहले दे सकते हैं, और फास्ट कर लें एक मिनट से पहले पहले दे सकते हैं। इसमें आपको आपकी जो टेबल्स हैं, कौन सी टेबल्स, वन की टेबल, टू की table, four, eight, sixteen, thirty two, one twenty eight, एक सौ अट्ठाईस, इनकी टेबल्स याद करनी पड़ेंगी। One two four eight sixteen की टेबल आपको याद कराने की जरूरत नहीं है, याद होनी चाहिए। एक सौ अट्ठाईस की टेबल सबसे आसान है, हमें रेस्पेक्ट में याद करनी है ब्लॉक साइज़ के। टेबल स्टार्ट होगी ऑलवेज कहाँ से, ज़ीरो से। एक सौ अट्ठाईस की टेबल याद करनी हो तो पहला ज़ीरो, दूसरा एक सौ अट्ठाईस, टेबल ख़त्म हो गई। वन ट्वेंटी एट की टेबल याद करनी हो तो वन ट्वेंटी एट की टेबल होती है, ये फिनिश हो गई। दो ही कंपोनेंट्स आते हैं, एक ज़ीरो से शुरू होगा, एक एक सौ अट्ठाईस से शुरू होगा। अगर ब्लॉक साइज एक सौ अट्ठाईस आता है तो कहने का मतलब है दो ही सबनेट बनते हैं, तीसरा कोई नहीं बनता। अगर सिक्सटी फोर आता है तो सिक्सटी फोर की टेबल याद करनी पड़ती है, तो ज़ीरो यहाँ लिख दें, सिक्सटी फोर यहाँ लिख दें, एक सौ अट्ठाईस यहाँ लिख दें, एक सौ बानवे यहाँ लिख दें। ये चौंसठ की टेबल भी याद होगी, दो चार बार लिखने का प्रैक्टिस हो जाती है। बत्तीस की टेबल के लिए यहाँ ज़ीरो लिख दें, यहाँ बत्तीस लिख दें, यहाँ सिक्सटी फोर लिख दें, फिर ये नाइन्टी सिक्स हो गया, फिर ये एक सौ अट्ठाईस हो गया, फिर ये एक सौ साठ हो गया, फिर ये एक सौ बानवे हो गया, फिर ये दो सौ चौबीस हो गया। तो दो चार दिन प्रैक्टिस कर लें, ये ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। ये थर्टी टू है, बी नहीं है। बाकी सोलह का, आठ का बाकी आपको याद है। अब देखिए ये क्वेश्चन आपको दे रखा है, ये चीज़ें फाइंड आउट करनी है। हमने तरीका तो आपको केवल एक बताया है, कौन सा, एंडिंग प्रोसीजर कर लें, यानी इसको बाइनरी में कन्वर्ट करें, इसको करें, और इसका जो रिजल्टेंट आएगा वो क्या होगी, नेटवर्क आईडी होगी। ये हम पहले दिन तकरीबन दूसरे दिन कर चुके थे। बट इसकी एंडिंग आप क्या, अगर मैं भी करने बैठूँ तो पाँच मिनट तो मेरे को लग जाएंगे, पहले तो मैं बाइनरी में कन्वर्ट करूँ, और it's not mandatory कि हंड्रेड परसेंट सही हो जाए, गलती होने के चांसेस हैं। तो क्या याद रखें कि जितना ये स्लैश एन है यानी थर्टी, इसका मतलब क्या हो गया, तीस बिट ऑन है बाएं से दाएं की तरफ, लेफ्ट टू राइट। तो उसको हम इस फॉर्म में भी तो लिख सकते हैं ना, two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot two five two, इस फॉर्म में लिखा जा सकता है। और आपको बताया कि जहां जहां पर टू फिफ्टी फाइव है वहां उसको बाइनरी कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। रीजन is that कि जहां जहां पर दो सौ पचपन होगा उसके रेस्पेक्ट में ऊपर वाली वैल्यू ही आपके पास कैलकुलेट होके आनी है। यानी कहने का मतलब ये कि अगर कहीं पर दो सौ पचपन है उसके रेस्पेक्ट में जो ऊपर वाली वैल्यू है इस वैल्यू को आप डाउन ले आइए, यानी यहाँ पर दो सौ बावन ही आएगा, दो सौ टू वन टू, यहाँ पर कितना आएगा वन एट्टी नाइन ही आएगा, क्योंकि यहाँ पर भी टू फिफ्टी फाइव है, वन एट्टी नाइन आएगा, यहाँ पर टू फिफ्टी फाइव है, यहाँ पे यानी वन सिक्सटी नाइन ही आ जाएगा। तो इसको तो बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे नहीं। अब अगर हम इतने फैक्टर्स को देखते हैं वन सेवेंटी नाइन को और इसको, तो इसको अगर हम बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहें वन सेवेंटी नाइन और टू फिफ्टी टू को, तो वन सेवेंटी नाइन आपके पास टू फाइव टू तो फिर आसान है, छह बिट्स ऑन करनी है। One seventy nine still tough है, निकालना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। बट आपको ये पता है कि टू फिफ्टी टू के ऊपर फोर का ब्लॉक साइज होता है, वो आप टेबल के अनुसार रट चुके हैं। आपको दो सौ छप्पन में से दो सौ बावन घटाने में चार निकालने में आसानी होगी, इसको बाइनरी कन्वर्ट करने में टाइम लगेगा। ये चार आ गया, इस चार से यानी ब्लॉक साइज से कट कर दें one seventy nine without fraction. चार चौक सोलह यानी फोर वन ज़ा फोर, आपके फोर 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 ज़ा कितना हो गया सिक्सटीन हो गया, कितना आया एक आया, फिर ये नाइन आ गया, फिर फोर फोर ज़ा कितना हो गया सिक्सटीन हो गया। Forty four into four equal to network I D कितना हुआ, कितना आ गया वन सेवेंटी सिक्स। ये मेथड आसान है with respect to the binary. Binary में चांसेस हैं गलत आंसर निकलने के, वन जीरो कहीं पर भी उल्टा हो सकता है, यहाँ पर कोई गलती नहीं होनी, आपको पहाड़ याद होनी चाहिए सिर्फ, सिंपल सा। वन सेवेंटी सिक्स आपकी क्या आई, एन I D I. तो अब इस वन सेवेंटी सिक्स को आपने यहाँ कोट कर दिया, that is your N I D. अब आपको पता है मेरी एन I D भी निकल चुकी है, आपको पता है मेरी ब्लॉक साइज भी फाइंड आउट हो चुका है। तो अगर अपनी एन I D के अंदर ब्लॉक साइज को ऐड कर दिया जाए तो अगली एन I D निकल आएगी, यानी वन सिक्सटी नाइन और कितना हो जाएगा वन एट्टी। ये हो गई नेक्स्ट नेटवर्क आईडी आपके पास। चाहे वो बोले ना बोले, आप अगल अगर आपने अगली N I D find out कर ली तो आपके लिए प्लस पॉइंट क्या होगा, आप अपनी बी I D निकाल सकते हैं। One eighty nine, one sixty nine, one seventy nine, ये आपके पास क्या आ गई B I D. B I D से एक कम one seventy eight last valid I P. N I D से एक ज़्यादा one seventy seven, that is your first valid I P. अब देखें यहाँ पे कितने क्वेश्चन का आंसर आपने दे दिया। पहला था क्या गिवन I P unicast है, तो यूनिकास्ट कौन होता है, जो कि एन I D और बी I D के बीच में लाई करता है। तो जितने I P address यहाँ पर लाई करते हैं इनके बीच में, वो कहलाते हैं यूनिकास्ट। आप देखें जो वन सेवेंटी नाइन है क्या इसके बीच में लाई करता है, आंसर is no, तो ये आंसर तो नहीं हो सकता।
Broadcast I P I D है, yes, one seventy nine is a broadcast, that is correct. Network I D नहीं है because network I D है। ब्लॉक साइज, ब्लॉक साइज आप ये फाइंड आउट कर चुके हैं। टोटल वैलिड I P address आगे देखते हैं। Next network I D, next network I D आप ये निकाल चुके हैं। Mask in decimal dotted form आप ये निकाल चुके हैं। फर्स्ट वैलिड I P आप ये निकाल चुके हैं। लास्ट वैलिड I P आप ये निकाल चुके हैं। अब है टोटल वैलिड I P कैसे निकालें, तो आपको ये मालूम है कि I P address always बत्तीस बिट का होता है, उसके अंदर कुछ बिट्स नेटवर्क की होती हैं, कुछ बिट होस्ट की होती हैं। यहाँ क्वेश्चन में आपको दे रखा है स्लैश थर्टी, तो स्लैश थर्टी का मतलब है ये तीस बिट नेटवर्क की हैं, ये नेटवर्क बिट को डिनोट कर रहे हैं। जितना भी स्लैश लिखा होगा किसी में, अगर स्लैश या चौबीस लिखा है तो चौबीस बिट नेटवर्क की है। तो हम क्या करें कि थर्टी टू में से इसको डिडक्ट कर दें, तो कितना आ गया टू। ये जो टू आया that is the value of the N आ गई। वैलिड I P का फार्मूला होता है टू की पावर एन माइनस टू, और ये कितना हो जाएगा टू की पावर टू माइनस टू, और ये कितना हो जाएगा फोर माइनस टू, ये कितना हो जाएगा टू। दोबारा समझ लें इस क्वेश्चन को, जब भी क्वेश्चन दे रखा हो उसकी जो वैल्यू यहाँ दे रखी है उसको हमने डेसिमल डॉटेड फॉर्म में लिख दिया। अभी आपको टाइम इसलिए लग रहा है because of first time सीख रहे हैं, अदरवाइज सबसे आसान मेथड यही है। जहाँ जहाँ दो सौ पचपन है उसकी जगह पर आपने ऊपर वाली इस वैल्यू को यहाँ पे नोट डाउन कर लिया, और जहाँ पर दो सौ पचपन नहीं था उस वाले ऑक्टेट के रेस्पेक्ट में जो ऊपर I P का जो ऑक्टेट था उसको हमने लिया, और उसको लेने के बाद हमने देखा उस पर ब्लॉक साइज कितना होता है फोर, तो फोर से कट कर दिया हमने इस वाली वैल्यूज़ को विदाउट फ्रैक्शन जो भी आएगी, यानी इसकी मल्टीप्लिकेशन हमने इससे की मल्टीप्लिकेशन, इस मल्टीप्लिकेशन के रेस्पेक्ट में जो वैल्यू आई वो एन I D I, इस एन I D को हमने यहाँ पे कोट कर दिया। इसके अंदर ब्लॉक साइज का एडिशन किया फोर का, अगली एन I D आ गई, अगली एन I D से एक कम आपकी बी I D, उससे एक कम लास्ट वैलिड, और आपकी एन I D से एक ज़्यादा फर्स्ट वैलिड I P, और जो N I D B I D के बीच में आएंगे that is valid I P range, वो सारे के सारे यूनिकास्ट होंगे। और कितने valid I P address exist करते हैं टोटल, तो बत्तीस में से अगर ये नेटवर्क्स की बिट घटा दिया जाए तो हमें पता लग जाएगा इस एन की वैल्यू क्या है। इस एन की वैल्यू पता लग जाएगी इस फार्मूले में पुट करने के बाद we can find out the कितने टोटल I P address exist करते हैं। करें इसको।